दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे मई 2021 के राशिफल के बारे में और आज बारी है चार राशियों की। कल हमने जाना था मेष से कर्क राशि पर्यंत चार राशियों के बारे में। आज हम जानेंगे सिंह से लेकर के वृश्चिक राशि तक चार राशियों के बारे में, यानी कि सिंह राशि, कन्या राशि, तुला राशि और वृश्चिक राशि। इन चार राशियों का राशिफल क्या कहता है, आपकी लव लाइफ, मैरिड लाइफ, दाम्पत्य जीवन, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर इत्यादि की स्थितियां क्या रहेंगी। जो हम दूसरे चैनल पर लव राशिफल देते थे उसे इस बार इसी में सम्मिलित किया जाएगा और इसी में सम्मिलित करके आपको लव लाइफ और मैरिड लाइफ के बारे में भी यहाँ पर ही बताएंगे। बाकी जैसे ही स्वास्थ्य सही हो जाएगा फिर से आपको दैनिक लव राशिफल भी मिलेगा और सभी चीज़ें जैसे चल रही थी वैसे फिर से सुचारू रूप से प्रारंभ की जाएंगी। अभी हम जानते हैं कि आपकी किस प्रकार की स्थिति रहेगी मई के महीने में। मई का राशिफल जानते हैं। दोस्तों राशिफल शुरू करें उससे पहले आपको बता दें, हमारा राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, तो उसी के अनुसार इस राशिफल को देखें व सुनें। अगर आपको चंद्र राशि पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। आइए शुरू करते हैं राशिफल। गोचर की स्थितियों में तीन ग्रह परिवर्तन होंगे। एक मई को बुध का परिवर्तन होगा। बुध मेष राशि से वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। एक मई से 26 मई तक रहेगा इनका गोचर। तत्पश्चात ये फिर मिथुन में प्रवेश करेंगे। और दूसरा परिवर्तन जो है वो परिवर्तन है शुक्र का। 4 मई को अपनी स्वराशि वृषभ राशि में आएंगे। तीसरा परिवर्तन सूर्य का है। सूर्य वो 14 मई के आसपास में राशि परिवर्तन करेंगे और मेष राशि को छोड़ करके वृषभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो यह तीन परिवर्तन है। बाकी चंद्रमा का परिवर्तन जैसा कि आपको पता है कि वो सवा दो दिन में होता रहता है। तो आइए जानते हैं किस प्रकार से नक्षत्र परिवर्तन, ग्रह परिवर्तन आपके लिए क्या परिवर्तन लेकर आने वाले हैं और आपके शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, व्यापार इत्यादि की स्थितियां क्या रहने वाली हैं। बात करेंगे सबसे पहले सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों, आपकी राशि की स्थिति ये कहती है कि आपकी शिक्षा की अगर बात करते हैं तो यहाँ पर शिक्षा के लिए स्थितियाँ बहुत ही बेहद अच्छी होने वाली हैं। आपके राशिपति का परिवर्तन होगा तब तो और ज़्यादा अच्छी स्थितियाँ नज़र आएंगी आपको।
सूर्य वृषभ राशि में प्रवेश करके आपके लिए काफ़ी अच्छा करने की कोशिश करेंगे। खास करके विद्यार्थियों के कोई बड़े बदलाव कर सकते हैं शिक्षा में और बहुत ज़्यादा आपके लोग सपोर्ट में आएंगे, आपका मनोबल बढ़ाएंगे। तो हर प्रकार से आप अगर किसी कंपटीशन, कोई एग्ज़ाम इत्यादि के लिए प्रिपेयर हैं, कोई तैयारी कर रहे हैं, तो वहाँ पर आप बहुत अच्छा कर पाएंगे। देखा जाए तो दोस्तों से किसी प्रकार का कोई सहयोग प्राप्त करना चाहते हैं पढ़ाई को लेकर के, तो वो प्राप्त होने के लिए आपको बहुत ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं आएगी, वो सहयोग आपको प्राप्त होगा और उससे आपको काफ़ी मदद मिलेगी, जिससे कि आप अपने शिक्षा में बहुत बेहतरीन कर पाएंगे। यहाँ पर देखा जाए तो आपके लिए स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं इत्यादि अगर चल रही हैं, कोई गंभीर रोग चल रहा है तो उससे मुक्ति मिल सकती है। खास करके आपको 14 मई के बाद में कोई गंभीर रोग से मुक्ति मिल सकती है या कोई परेशानी है, रोग संबंधी कोई भी अगर आपको स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी है तो वो आपको कहीं ना कहीं उससे मुक्ति मिलेगी। और रक्त संबंधी विकार हैं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा आपको लाभ देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पर बात करते हैं आपकी लव लाइफ के बारे में, तो आपके रिलेशनशिप में बहुत अच्छी स्थितियाँ हैं। आपके पार्टनर आपकी लाइफ में वापस आ सकते हैं। झगड़े अगर चल रहे थे, पार्टनर गुस्सा कर रहा था तो वो कम हो जाएगा और यहाँ पर बहुत अच्छे बदलाव की ओर नई शुरुआत करता हुआ आपका पार्टनर नजर आएगा। आपके और आपके पार्टनर के बीच में कोई गलतफहमी बन गई है तो वो गलतफहमी दूर कर सकते हैं आप। खास करके 26 मई के आसपास में गलतफहमियां दूर हो सकती हैं। मैरिड लाइफ की अगर बात करते हैं तो मैरिड लाइफ में यहाँ पर थोड़ा सा मतभेद हो सकता है, लेकिन फिर भी चीज़ों को समझकर बहुत अच्छी तरीके से आगे जाएंगे और बहुत कुछ आपके लिए मैरिड लाइफ में भी ठीक स्थितियाँ रहेंगी। यहाँ पर जो मतभेद होंगे उन्हें आपको थोड़ा समझना होगा। मतभेद ज़्यादा कलह का रूप ना लें, इस चीज़ के लिए विशेष ध्यान रखना होगा आपको। और यहाँ पर अगर देखा जाए तो आपके लिए सट्टा लॉटरी इत्यादि से धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं बहुत अधिक मात्रा में। विदेश यात्रा के योग हैं, अचानक से व्यापारिक यात्रा हो सकती है, बिजनेस को लेकर के यात्रा कर सकते हैं। आपके लिए यात्रा बहुत ही सुखद अनुभव कराने वाली होगी और बहुत धन लाभ कराने वाली होगी। विदेश से अटके हुए कार्य पूरे हुए होते जाएं और रुके हुए कार्य बनते जाएं, बहुत सारी चीज़ें उपलब्धियां मिल जाएं आपको, बहुत कुछ आपके लिए बेहतरीन होगा। यहाँ पर आपके आध्यात्मिक यात्रा बहुत होंगी और बहुत ज़्यादा आध्यात्म के प्रति आपका लगाव बढ़ेगा। भाग्य की वृद्धि होगी, भाग्य आपका बहुत ज़्यादा साथ देगा। यहाँ पर आपको किसी से जलन महसूस नहीं करनी है, किसी को घमंड नहीं दिखाना है, इस चीज़ का विशेष ख्याल रखना है। किसी चीज़ के लिए ईगो ज़्यादा ना अपना, कहीं ना कहीं ईगो में ज़्यादा रहेंगे तो परेशानी बन सकती है आपकी बिजनेस में या बहुत सारे नुकसान हो सकते हैं। तो ईगो को साइड में रखिएगा तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा।
अगर आप गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं तो गवर्नमेंट जॉब के लिए कोई परेशानी सामने आ सकती है और गवर्नमेंट सेक्टर में आपको थोड़ी बहुत परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। प्राइवेट सेक्टर में जॉब चेंज करने की सोच रहे हैं तो आप अभी समय सही नहीं है जॉब चेंज करने के लिए। लेकिन अगर आप बेरोजगार हैं, इंटरव्यू इत्यादि देते हैं जॉब में, तो वहाँ पर हो सकता है कि आपको कहीं ना कहीं जॉब इत्यादि प्राप्त हो सकती है, लेकिन उतनी संतुष्टि नहीं मिलेगी जो जॉब आप पाना चाहते हैं। जितना आप सही तरीके से अपने कार्य को एक अच्छे व्यवस्थित रूप से सेटल होना चाहते हैं, वो चीज़ नहीं हो पाएगी। तो इस चीज़ का थोड़ा सा आपको अफसोस रहेगा, थोड़ी परेशानी रहेगी, लेकिन कुछ से कुछ अच्छा होगा। मतलब एक कदम आप अच्छे अपने करियर की ओर बढ़ते हुए नजर आएंगे। अगर आप कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्य अटके हुए पड़े थे आपके, तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मानसिक अशांति हो सकती है और जो कार्य आपके होते होते बहुत ज़्यादा नज़दीक ही आ गए थे, मतलब आपको लग रहा था कि ये काम मेरा हो गया कोर्ट कचहरी से संबंधित, वो कार्य अचानक से अटक सकता है, उसमें डिले हो सकता है, तो वो वो थोड़ी परेशानी आपको दे सकता है, ये स्थिति बनेगी। दोस्तों बात कर लेते हैं दूसरी राशि कन्या राशि के बारे में। कन्या राशि वालों, आपके लिए शिक्षा की स्थिति क्या कहती है? आपके लिए शिक्षा की स्थिति थोड़ा सा मन अशांत करके रखेगी विद्यार्थियों का। आ, कुछ लोगों से जो आप सहयोग चाहते थे वो सहयोग ना मिल पाए, इस वजह से थोड़ी सी मानसिक अशांति रह सकती है। पढ़ाई को लेकर के थोड़ा आलस्य भी रह सकता है, तो थोड़ा आलस्य को त्यागें और पढ़ाई के लिए थोड़ा सा ध्यान केंद्रित करें अपने। आपके पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा चिंता हो सकती है आपकी पढ़ाई को लेकर के, वो बहुत ज़्यादा आपको इसके लिए फोर्स कर सकते हैं पढ़ पढ़ने के लिए। आ, अगर आपका मन पढ़ाई में नहीं लगता है तो आप उपाय इत्यादि कर सकते हैं, कुछ उपाय मैंने दिए हुए हैं तो आपको बहुत उससे लाभ मिल जाएगा। खास करके जो बसंत पंचमी के दिन उपाय दिया था उनमें से कोई उपाय कर लें तो उससे आपको लाभ मिल जाएगा। मानसिक अशांति रहेगी कुछ वजह से, कुछ लव लाइफ की प्रॉब्लम की वजह से भी मानसिक अशांति हो सकती है। यहाँ पर देखा जाए तो स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आपकी बहुत हद तक कम होती हुई नजर आएंगी, लेकिन बाहर के खाने पीने से आपको बचना चाहिए, नहीं तो आपको कहीं ना कहीं परेशानी हो सकती है। और अगर लीवर इत्यादि की परेशानी आपको रहती है तो आपको विशेष रूप से सावधान होना चाहिए। बाहर के खाने पीने को तो हाथ लगाना ही नहीं चाहिए बिल्कुल भी। और यहाँ पर लव लाइफ की अगर बात करते हैं तो लव लाइफ कन्या राशि वालों की इस महीने थोड़ा सा डगमगाएगी, खास करके ये चौदह मई के आसपास से लेकर के छब्बीस मई तक थोड़ा सा डगमगाहट रहेगी, लेकिन कन्फ्यूजन रहेंगी, गलत फहमियाँ रहेंगी। गलत फहमियों का दौर है और गलत फहमियाँ बन जाए रिलेशनशिप में थोड़ी परेशानी बन जाती हैं, तो वहाँ पर आपको संभलना होगा, गलत फहमियाँ नहीं बनने देना होगा। मैरिड लाइफ में स्थितियाँ फिर भी ठीक रहेंगी। आपके पार्टनर आपको समझने की कोशिश करेंगे। अगर नई नई शादी हुई है तो आपके लिए काफ़ी अच्छी स्थिति बनती हुई नज़र आएगी। बस आपको ध्यान देना है कि कोई गलतफहमी आपके रिलेशनशिप में ना आने पाए। आपके शेयर मार्केट में भी बहुत ज़्यादा धन लाभ की स्थिति बनेगी और विदेश यात्रा भी हो सकती है, विदेश से धन लाभ की प्राप्ति भी हो सकती है। अगर कोई डिजिटल मार्केटिंग का काम करते हैं, डिजिटल मीडिया से संबंधित कार्य करते हैं अथवा आप सोशल मीडिया से संबंधित कार्य करते हैं, डिजिटल प्लेटफॉर्म पे काम करते हैं, तो वहाँ पर आपको धन लाभ की प्राप्ति होगी। अचानक से आपका यश, मान सम्मान बढ़े, आपको जनता का सपोर्ट बहुत ज़्यादा मिले, ये स्थिति बनेगी। आप अगर राजनीतिज्ञ हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा धन लाभ की स्थिति बनेगी और आपकी जनता में बहुत ज़्यादा प्रशंसा होगी। अगर कोई चुनाव इत्यादि लड़ रहे हैं तो वहाँ पर आपको विजय प्राप्त हो सकती है। अच्छे आपके लिए संकेत दिख रहे हैं। यहाँ पर आपके लिए सरकारी क्षेत्र के लिए स्थितियाँ बहुत अच्छी हैं। सरकारी क्षेत्र में बहुत ज़्यादा धन लाभ की प्राप्ति होगी। हर प्रकार से आपके जो सहयोगी हैं वो आपको बहुत ज़्यादा सहयोग करेंगे और आपके लिए बहुत अच्छा समय रहने वाला है सरकारी क्षेत्र के लिए। गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर आपको विशेष लाभ देखने को मिलेगा। और विशेष रूप से उन लोगों के लिए जिन लोगों के कहीं ना कहीं टेम्परेली आपका कोई काम चल रहा है, बहुत ज़्यादा काम आपका अच्छा नहीं चल पा रहा है, तो उसमें थोड़ा सुधार देखने को मिलेगा। बिजनेस में आ, कोई निवेश ना करें, इस चीज़ का ध्यान रखें। बिजनेस जैसा चल रहा है आपका ठीक चलेगा, लेकिन निवेश करने से आपको कोई विशेष फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि आपको खुद से मन में लगेगा कि नुकसान हो रहा है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। कोर्ट कचहरी से संबंधित कार्य आपको ज़्यादा परेशान कर सकते हैं और अगर डाइवोर्स इत्यादि की बात चल रही है आपकी मैरिड लाइफ में तो वहाँ पर आपकी परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। दोस्तों बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों, आपकी राशि की स्थिति ये कहती है कि आपके शिक्षा में बहुत ज़्यादा अवरोध सामने आएंगे, खास करके आपका आलस्य। आप ज़्यादा आलसी बन जाएंगे, ज़्यादा आराम फरमाएंगे, उस वजह से भी परेशानी बनेगी। कुछ लोग आपकी टांग खींचने का भी काम करेंगे, उससे थोड़ा मन भी अशांत रहेगा। इसलिए विद्यार्थियों के लिए तो कहना चाहेंगे यहाँ पर बहुत ज़्यादा मन लगाने की आवश्यकता है, आलस्य को त्याग देना है, पढ़ाई में बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है। और हाँ, आपकी लव लाइफ में कुछ खुशियाँ मिलेंगी, उस वजह से वहाँ पर ज़्यादा व्यस्त हो सकते हैं और व्यस्तता के कारण आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो सकती है। आपके स्वास्थ्य संबंधी बहुत लाभ मिलेंगे, स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या चल रही है उसमें बहुत लाभ मिलेगा।
विशेष रूप से आपको अगर देखा जाए तो आपकी लव लाइफ में बहुत सारी खुशखबरी मिलेंगी, अचानक से बहुत सारे सरप्राइज मिलेंगे, बहुत ज़्यादा आपको आश्चर्यजनक कुछ ऐसा देखने को मिलेगा लव लाइफ में जिसकी उम्मीद आपने नहीं की थी। आपके पार्टनर आपकी बहुत ज़्यादा केयर करेंगे, गुस्सा अगर कर रहे थे तो गुस्सा निकाल देंगे, एक्स आपकी लाइफ में वापस आ सकते हैं। और अच्छे संकेत इस चीज़ के भी हैं कि आपकी शादी इत्यादि की बात चल सकती है, अपने पार्टनर से शादी करना चाहते हैं, लव मैरिज की बात करते हैं तो उसमें बात बन सकती है, आपकी फैमिली वाले राजी हो सकते हैं, ये भी स्थिति बनेगी। और यहाँ पर मैरिड लाइफ के लिए स्थितियाँ फिर भी ठीक हैं, मैरिड लाइफ के लिए कोई ज़्यादा बुरी स्थिति नहीं है, थोड़ा मतभेद हो सकता है, गलतफहमी बन सकती है, उससे थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। हाँ, थर्ड पार्टी की सिचुएशन अगर पहले बीते समय में थर्ड पार्टी की परेशानी रही है तो उससे आपको थोड़ा परेशानी हो सकती है, बेचैनी हो सकती है, लेकिन उन चीज़ों पर, उन बातों पर ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर देखा जाए तो आपके लिए सरकारी जॉब प्राप्त करना चाहते हैं, सरकारी नौकरी के लिए तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर बहुत अच्छे संकेत दिखाई देंगे, आपको बहुत लोगों की मदद मिलेगी। और हाँ, यहाँ पर बिजनेस में भी आपको बहुत ज़्यादा धन लाभ देखने को मिलेगा। करियर में अगर आप आ, खास करके पत्रकार हैं, पत्रकारिता के क्षेत्र में करियर बना रहे हैं तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा धन लाभ होगा, करियर में ऊंचाइयाँ मिलेंगी, प्रमोशन हो सकता है। प्रमोशन के साथ साथ ट्रांसफ़र के भी योग हैं। ट्रांसफ़र थोड़ा सा आपको परेशानी डाल सकता है, परेशानी में डाल सकता है, थोड़ी परेशानी दे सकता है, लेकिन प्रमोशन आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। सैलरी इत्यादि बढ़ सकती है, काम भी बढ़ सकता है, ये भी स्थिति बनेगी। प्राइवेट सेक्टर में जिम्मेदारी बढ़ सकती है, धन लाभ की स्थिति बनेगी, लेकिन खर्चे अधिक होंगे, बहुत अधिक खर्चों से आप परेशान हो सकते हैं इस महीने, तो ये स्थिति है। बात कर लेते हैं दोस्तों वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, आपकी राशि के लिए शिक्षा की स्थितियां बहुत बेहतरीन हैं, पढ़ाई में मन लगेगा, बहुत अच्छी पढ़ाई कर पाएंगे। और आपके पार्टनर जो हैं और आपके पेरेंट्स जो हैं, जो आपके अपने हैं, वो आपकी पढ़ाई में बहुत ज़्यादा आपकी मदद करेंगे और आपको स्वतंत्रता देंगे पढ़ने के लिए। आप अपने हिसाब से करिए, जो करना है चाहते हैं करिए, आप अपनी खुशी के लिए जैसे चाहते हैं वैसे करिए, तो बहुत आपको अच्छा लगेगा। वहीं स्वास्थ्य के लिए कोई परेशानी चल रही है, स्वास्थ्य संबंधी कोई समस्या चल रही है, उसमें आपको लाभ देखने को मिलेगा। आप परेशान हैं, अगर कोई स्वास्थ्य संबंधी समस्या है तो उसमें थोड़ा सा आपको एक चीज़ देखने को ज़रूर मिल सकती है कि आपके जो लोग अपने हैं वो ही आपकी उतनी कद्र नहीं कर रहे हैं या उतनी केयर नहीं कर रहे हैं। पार्टनर फिर भी आपका सहयोग करेगा, पार्टनर फिर भी केयर करेगा, पार्टनर से बहुत ज़्यादा प्यार मिलेगा फिर भी।
ये चीज़ें देखने को मिलेंगी। हाँ, कन्फ्यूज़न में है, रिलेशनशिप में कन्फ्यूज़न भी है और वो कन्फ्यूज़न कहीं ना कहीं चार मई से लेकर के चौदह मई के बीच की कन्फ्यूज़न में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़ हो जाएंगे। क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, इस चीज़ को बहुत ज़्यादा चिंता सोचेंगे। लेकिन ज़्यादा सोचा विचारी ना करके आप अपने जो भी दिल कहे आपका वो करें तो आपके लिए बहुत अच्छा ही होगा, भविष्य आपका बहुत अच्छा रहेगा। कोई डिसीजन लेना चाहते हैं, बड़ा डिसीजन लेना चाहते हैं लव लाइफ को लेकर के, विशेष रूप से छः मई सात मई का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा रहने वाला है डिसीजन लेने के लिए, कोई भी डिसीजन है। यहाँ पर आपकी मैरिड लाइफ के लिए अच्छे संकेत हैं। मैरिड लाइफ में चल रही परेशानियां दूर होंगी। आपकी दाम्पत्य जीवन में अगर थर्ड पार्टी की सिचुएशन बनी हुई है तो वो समाप्त होने की संभावनाएं हैं। कुछ गलतफहमियां बन सकती हैं, गलतफहमियों से कहीं ना कहीं अपने आप को दूर रखें, इस चीज़ का विशेष ख्याल रखें। दोस्तों, यहाँ पर आपके अगर आप पार्टनरशिप के बिजनेस में हैं, पार्टनरशिप का बिजनेस करते हैं तो आपको बहुत अधिक मात्रा में धन लाभ होगा। निवेश करने की आवश्यकता है, बिजनेस में निवेश, नया बिजनेस शुरू करना आपके लिए काफ़ी लाभदायक हो सकता है। यहाँ पर बहुत अच्छी सिचुएशन शेयर मार्केट के लिए बन रही है। शेयर मार्केट में 26 मई के बाद में बहुत अच्छे संकेत बनेंगे, जिससे आपको बहुत अच्छा धन लाभ होगा और डूबा हुआ पैसा और खोया हुआ सम्मान आपको मिलेगा। खोया हुआ प्यार भी वापस आ सकता है, ये भी स्थितियां हैं। बहुत ज़्यादा गलतफहमियां ना बनने देना अगर प्यार आपका वापस आए तो, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। भाग्य बहुत ज़्यादा सपोर्ट करेगा, भाग्य बहुत ज़्यादा साथ देगा, भाग्य वृद्धि होगी आपकी। और स्थितियां ये कहती हैं कि आपके लिए करियर में आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं, करियर को लेकर के चिंता हो सकती, कंफ्यूजन हो सकती है, थोड़ी परेशानी हो सकती है। उससे आपको कंफ्यूजन से निकलने के लिए बहुत ध्यान करना चाहिए, बहुत अपनी बातों को सोचना चाहिए, क्या करना चाहिए। बहुत डिसीजन आपका क्लियर हो जाएगा लगभग बीस मई के आसपास में आप अपना डिसीजन ले पाएंगे करियर को लेकर के। लेकिन करियर में देखा जाए तो आपके लिए विशेष जो है वो अगर आप पत्रकारिता के क्षेत्र से लेक्चरार हैं, बुद्ध से संबंधित हैं, तो आपके लिए करियर काफ़ी फिर भी ठीक रहने वाला है, आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं आने वाली है। गवर्नमेंट जॉब के लिए तैयारी कर रहे हैं या गवर्नमेंट जॉब करते हैं, वहाँ पर सरकारी क्षेत्र में थोड़ा उठापटक रह सकती है, अधिकारी परेशान कर सकते हैं। और प्राइवेट सेक्टर में जॉब चेंज इत्यादि करने के लिए संकेत अच्छे नहीं हैं, जॉब चेंज इत्यादि करनी पड़े तो ना करिएगा। और परेशानी हो सकती है, प्राइवेट सेक्टर में भी परेशानी है कुछ ना कुछ।
यहाँ पर आपको विशेष रूप से आपकी बीती गलतियाँ, आपने पुराने समय में कोई गलती की है अपनी जॉब इत्यादि में, तो उसका आपको कहीं ना कहीं परेशानी भुगतनी पड़ सकती है। कोई सरकारी क्षेत्र में जांच इत्यादि भी बैठ सकती है आपके ऊपर, ये भी स्थिति है। कोर्ट कचहरी में बहुत ज़्यादा मानसिक अशांति हो, कोर्ट कचहरी के जितने भी काम हैं वो सब अटक जाएं, बहुत ज़्यादा परेशानी बन जाए, ये भी स्थिति बनेगी। दोस्तों आपको बहुत अधिक मात्रा में अपनी जो बातें आपने प्रॉमिस किया है किसी को या बोला है, कुछ कुछ भी बातें बोले, उस चीज़ का विशेष ख्याल रखें, उस चीज़ को निभाएं, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें आप। अगर ऐसा आप करते हैं तो आपको मानसिक अशांति नहीं होगी। और दूसरी बात, कुछ ऐसा ना करें जिससे आपको बाद में पछताना पड़े। कुछ भी ऐसी गलती ना करें जिससे आपको बाद में पश्चाताप हो। किसी के प्रॉमिस को भी आप अगर निभा रहे हैं, किसी को प्रॉमिस किया है, वो प्रॉमिस निभाने से पहले दस बार सोचिएगा कि कहीं आप पछताएंगे तो नहीं उस प्रॉमिस को निभाने के बाद में। अगर पछताना है तो बिल्कुल मत निभाइए, नहीं तो ये परेशानी आपके लिए मानसिक अशांति बहुत ज़्यादा दे जाएगी। तो दोस्तों यह थी आपके लिए स्थितियाँ मई के राशिफल की, चार राशियों का राशिफल जाना। बाकी अगले वीडियो में हम आगे की चार राशियों के बारे में चर्चा करेंगे। दोस्तों अगर आपको यह राशिफल पसंद आए, इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।